आज के इस विडिमे मैं आपको वदाने वाला हूँ Google Map में Speed Limit Warning को कैसे अनेवल करते हैं किसे Turn On करते हों माच के डो में देखेंगे आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें इसी तरह के इंट्रेस्टिंग विडियो देखने के लिए तो चले जोस्तों विडियो शुरू करते हैं सबसे पहले आपको अपनो Google Map Open करना है गूगल में आप उपन करने बाद आपको उपर परफाल एकन पर प्रेस करना है उसके बाद आपको सटिंग्स पर प्रेस करना है सटिंग्स पर प्रेस करने बाद नीचे आपको थोड़ा सा स्कॉल ड़न करना है यहां पर आपको option मिलेगा navigation settings इसको open करना है यहां पर आपको नचे थोड़ा सा scroll on करना है यहां पर देखे driving option speedometer यहां पर off रताप इसको on कर देना है इसको on करने बाद आपको speed limit warning notification मिल जाएगी तो आप इस तरह से google maps में speed limit warning को enable कर सकते हैं turn on कर सकते हैं तो उमीद करते हैं सोटा से video आपको अच्छा लगा होगा अगर video अच्छा लगा तो like करेए शेर करेए और subscribe करना ना भूले टेक्स जिलार चैनल को मिलते हैं